हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बीएड सेकेंड सेमेस्टर का जो स्कूल मैनेजमेंट है उसकी फोर्थ यूनिट के बारे में बता रही हूँ, जिसका टॉपिक आज है गैर संक्रामक बीमारियाँ। तो देखिए, गैर संक्रामक बीमारियाँ जो मतलब संक्रामक रोग आंतरिक कारकों से ही होते हैं होते हैं। इस श्रेणी में हार्मोन की गड़बड़ी और एलर्जी आदि से उत्पन्न होने वाले रोग आते हैं। कुपोषण भी असंक्रामक रोगों की ही श्रेणी में आता है। तो देखिए, इसमें कुछ मुख्य रोग हैं जैसे मधुमेह, उच्च रक्तचाप, हृदय रोग। तो इसके बारे में हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे, देखेंगे मधुमेह जिसको आप Diabetes कहते हैं वो क्या है, कैसी बीमारी है, इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, इसके बचाव कैसे हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं, इन सबको हम लोग इसमें पढ़ेंगे। तो देखिए, मधुमेह वास्तव में मधुमेह एक खतरनाक बीमारी है। यदि मधुमेह को नियंत्रित नहीं किया जाए तो इससे गुर्दे फेल हो जा होना, आँखों की दृष्टि कम होना व हृदय वाहिका संबंधी बीमारियों का होना सामान्य बात है। यह एक ऐसी बीमारी है जो शरीर में कोशिकाओं के द्वारा प्रयोग में लाई जाने की अपेक्षा हमारे रक्त में शुगर को जमा कर देती है, अर्थात हमारे रक्त में शुगर के स्तर को बढ़ा देती है। मतलब जो अगर किसी को, किसी भी व्यक्ति को Diabetes हो जाता है तो उसका जो ब्लड है उसमें शुगर की जो मात्रा है वो ज़्यादा हो जाती है, वो उसके स्तर को बढ़ा देता है। जब हमारे शरीर के अग्नाशय में इंसुलिन का स्राव कम हो जाने के कारण रक्त में ग्लूकोज का स्तर सामान्य से अधिक बढ़ जाता है। अग्नाशय मीन्स जिसको आप पैंक्रियास कहते हैं। पैंक्रियास से इंसुलिन नामक हार्मोन का स्राव होता है, जिसका स्राव कम हो जाने के कारण क्या हो जाता है, रक्त में ग्लूकोज का जो स्तर है वो सामान्य से अधिक बढ़ जाता है, तो उस स्थिति को मधुमेह कहा जाता है। इंसुलिन एक हार्मोन है जो पाचक ग्रंथि द्वारा बनता है और इसकी ज़रूरत भोजन को ऊर्जा में बदलने हेतु होती है। इस हार्मोन के बिना हमारा शरीर शुगर की मात्रा को कंट्रोल नहीं कर पाता है, शुगर की मात्रा को कंट्रोल नहीं कर पाता है। अब देखिए, हमारे जो हमारा शरीर है, हमारे रक्त में शुगर की, हमारे रक्त में शुगर के स्तर को नियंत्रित करने के लिए इंसुलिन नामक हार्मोन का प्रयोग करते हैं। अतः जब हमारा शरीर आवश्यकता अनुसार इस मात्रा यानी इंसुलिन को उत्पन्न नहीं कर पाता, जब इंसुलिन अपना कार्य उचित प्रकार से नहीं करता तब मधुमेह रोग हो जाता है। मीन्स कहने का ये है कि जब अगर इंसुलिन का स्राव चाहे कम हो या अधिक, अगर जब ज़्यादा होने लगता है, नॉर्मल अगर हो रहा है तब तो मनुष्य ठीक है, यदि अगर उसमें कम या ज़्यादा सिक्रेशन हो रहा है हार्मोन का, तो क्या होता है, उससे व्यक्ति को Diabetes नामक बीमारी हो जाती है।
अब वर्तमान समय में देखो ये केवल भारत में ही नहीं है, ये संपूर्ण विश्व में ये बीमारी फैली हुई है और इसके अकॉर्डिंग डब्ल्यू एच ओ द्वारा भी इस रोग के संबंध में अत्यधिक चिंता जताई जा रही है। यह मुख्य रूप से आपकी जीवन शैली या आनुवांशिक रोग के रूप में जाना जाता है। देखो रियल बात है कि देखो हम लोग क्या करते हैं, जंक फूड और खाने पीने का जो तरीका है, रहने का तरीका है, हम लोग उठ रहे हैं नौ बजे, दस बजे और फिर खा रहे हैं। जब हमारा स्नैक्स का टाइम है तब हम लोग डिनर वो लंच कर रहे हैं और जब लंच का टाइम है तो हम लोग कुछ ऐसे ही खा ले रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हमारी जीवन शैली है, रहने का तरीका है, खाने पीने का है, ये सारी चीज़ें इफ़ेक्ट कर रही हैं। और इसमें देखो सबसे बड़ी समस्या यह है कि कई बार इसका आभास रोगी को होता ही नहीं है और वह इस रोग से पीड़ित हो जाता है। मतलब कई बार ऐसा होता है कि जनरल व्यक्तियों को पता नहीं चलता है लेकिन उनको ये रोग हो जाता है। अब मधुमेह होने के कारण क्या हैं? देखिए पहला एक तो जो मैंने बताया कि परिवर्तित जीवन शैली है और जो आप जैसे योगा ना करना, मेडिटेशन ना करना और कोई एक्सरसाइज ना करना, बैठे रहना, वॉकिंग ना करना, ये सारी चीज़ें। और दूसरा देखिए इसमें कुछ टाइप्स मतलब कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं जिनको हम लोग देखेंगे कि मधुमेह होने के क्या कारण हैं। यदि टाइप्स टू मधुमेह है तो यह आनुवांशिक होती है तथा यदि माता पिता को टाइप टू शुगर की शिकायत है तो होने वाले बच्चे को मधुमेह की शिकायत की संभावना अधिक होती है। देखो इसमें टाइप वन और टाइप टू मधुमेह के जो प्रकार हैं वो टाइप वन और टाइप टू हैं, जिसमें अगर टाइप टू प्रकार की जो Diabetes है वो अगर किसी व्यक्ति को होती है तो वो उसकी आनुवांशिक होती है, जेनेटिक्स होती है। अगर माता पिता को है तो होने वाले बच्चे को भी वो हो सकती है। मोटापा मधुमेह के कारणों में सबसे ऊपर सम्मिलित है। जो व्यक्ति मोटे होते हैं उनको शुगर होने की संभावना अधिक होती है। इसलिए सभी के लिए यह आवश्यक है कि अपने शरीर पर मोटापा ना आने दें। अपने बच्चों को उचित खान पान की आदत डालें। बच्चों को मोटापा बढ़ाने वाले और ठंडे पेय पदार्थ कम से कम देने चाहिए। टॉफ़ी, कैंडी, चॉकलेट, आइसक्रीम, मिठाइयाँ आदि का सेवन कम से कम करना चाहिए। प्रतिदिन व्यायाम और योग आसन करना चाहिए। मधुमेह से दूर रहने के लिए व्यक्ति को आलस्यपूर्ण ज़िंदगी से बचने का प्रयास करना चाहिए। शराब पीना, धूम्रपान करना और अन्य प्रकार के नशे मधुमेह को जन्म दे सकते हैं। मतलब ये है कि अगर आपकी जो जीवन शैली है, सुबह उठिए, टाइम से उठिए, योगा करिए, मेडिटेशन करिए, वॉकिंग करिए, एक्सरसाइज करिए, फिर समय से नाश्ता, लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट सारी चीज़ें टाइम टू टाइम करिए और कोई भी ऐसी चीज़ें नहीं करनी चाहिए। मोटापा अगर आ रहा है तो उसको रेगुलरली उसको वेट लॉस करते रहिए। ये सारी चीज़ें हमें अपनानी चाहिए और अगर ये इन चीज़ों की बढ़ोतरी हमारे शरीर में होती है तो हमें Diabetes होने के खतरे होते हैं। अब मधुमेह के प्रकार देखते हैं। मधुमेह दो प्रकार का होता है, टाइप वन टाइप वन में क्या है? इस प्रकार के मधुमेह को इंसुलिन डिपेंडेंट Diabetes मिलेटियस के रूप में परिभाषित किया जाता है। इस रोग में अग्नाशय इंसुलिन पैदा नहीं करता है। इसमें क्या है? पैंक्रियाज से इंसुलिन सिक्रेशन नहीं होता है। इस प्रकार का मधुमेह मुख्यतः बच्चों, युवा और वयस्कों में होता है। इसको क्या कहते हैं? देखो, इंसुलिन डिपेंडेंट Diabetes मिलेटस कहते हैं इसको। यह मधुमेह, यह जो Diabetes गंभीर प्रकार का होता है, यह Diabetes जो है वो गंभीर प्रकार का होता है, परंतु उचित प्रकार से इलाज करवाने वाले करवाने पर लोग मधुमेह के साथ लंबे समय तक स्वस्थ एवं सुखी रह सकते हैं। यह रक्त में शर्करा की अधिकता तथा मूत्र में शर्करा यानी ग्लूकोसूरिया से संबंधित है। अब इसका कारण क्या है टाइप वन का? मधुमेह का निश्चित कारण ज्ञात नहीं है। यह स्वप्रतिरक्षित विकार है। ऐसा माना जाता है कि किसी वायरस तथा वातावरण के विषैले तत्व के कारण शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र पैंक्रियाज की बीटा सेल्स को क्षतिग्रस्त कर देता है। जो पैंक्रियाज है उसमें बीटा सेल्स होती हैं, उनको ये क्षतिग्रस्त कर देता है और इसलिए इंसुलिन का स्राव नहीं होता है। इसमें जो टाइप वन है इसमें इंसुलिन का सिक्रेशन बिल्कुल होता ही नहीं है, इसलिए इसको गंभीर मधुमेह का नाम दिया गया है। टाइप टू क्या है? टाइप टू में नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट बीमारी है। यह बीमारी गलत खान पान की आदतों और अनियमित अनियमित जीवन शैली के कारण होती है। इसे सही आहार, नियमित व्यायाम, परिवर्तन जीवन शैली से नियंत्रित किया जा सकता है। इसके कारण क्या है? मधुमेह का पूर्वजों में होना, मतलब ये जेनेटिक्स होती है। अधिक अधिक वजनी होना, मतलब आप अगर आप मोटे ज़्यादा हैं तो भी ये हो सकती है। शारीरिक सक्रियता की कमी है, अगर आप एनर्जेटिक नहीं है। शारीरिक तनाव, कुछ खास दवाओं का प्रयोग जैसे कि स्टेरॉयड और रक्तचाप की दवाएँ, उच्च रक्तचाप, असामान्य ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल आदि आप लेते हैं तो आयु बढ़ने के साथ साथ भी इसका खतरा रहता है, या आप ड्रिंक वगैरह करते हैं तो उसमें स्मोकिंग करते हैं तो भी इसका खतरा रहता है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्या है, गर्भावधि मधुमेह। ये है गेस्टेशनल Diabetes. इस प्रकार का मधुमेह जो है वो गर्भावस्था के दौरान विकसित होता है। जो कुछ हार्मोन्स के जो कुछ हार्मोन्स के बढ़े हुए स्तरों को जो इंसुलिन की कार्यप्रणाली को प्रभावित करते हैं के कारण होता है। यह प्रायः बच्चे के जन्म के पश्चात समाप्त हो जाता है, मतलब जैसे ही बच्चा जन्म लेगा तो उसके बाद समाप्त हो जाता है। लेकिन गर्भावधि मधुमेह वाली 50% महिलाओं को उनके बाद के जीवन में टाइप टू Diabetes होने की संभावना रहती है। मतलब टाइप टू Diabetes का मतलब है अगर किसी को गेस्टेशनल Diabetes है तो उसमें ऐसा होता है कि बच्चा जब पैदा हो जाता है तो उसके बाद वो Diabetes ख़त्म हो जाती है। लेकिन इसमें टाइप टू यानी कि जेनेटिक्स वाली जो Diabetes है वह होने का खतरा बना रहता है। इसलिए क्या कहते हैं, बच्चे के जन्म के पश्चात नियमित चिकित्सा जांच एवं एक स्वस्थ जीवन शैली की आवश्यकता होती है। फिर कुपोषण से जुड़ी यानी diabetes related to related to malnutrition malnutrition, इसमें क्या है, फाइब्रो कैल, कैलकुलस अग्नाशयी मधुमेह यानी फाइब्रो कैलकुलस पैंक्रिएटिक Diabetes तथा प्रोटीन की कमी।
प्रोटीन की कमी से होने वाला मधुमेह मधुमेह शामिल होता है। मतलब इसमें अगर आप कह सकते हैं तो फाइब्रोकैल्कुलस पैंक्रियाटिक डायबिटिक और प्रोटीन डिफिशिएंसी डायबिटिक ये शामिल होते हैं। ये अधिकतर उष्णकटिबंधीय यानी ट्रॉपिकल वेदर जहाँ पे होता है विकासशील देशों के लोगों को देखने में मिलती है। मतलब ये जो है जहाँ पे उष्णकटिबंधीय ट्रॉपिकल वेदर होगा या फिर जो विकासशील देश हैं वहाँ पे उन लोगों में देखने की इस मतलब ये मिलती है। फिर है नेक्स्ट दुर्बल ग्लूकोज सहनशीलता, वीक ग्लूकोज टॉलरेंस। इसमें क्या है, इसमें व्यक्ति के रक्त में शर्करा का स्तर सामान्य स्तर से तो ज़्यादा होता है, परंतु यह इतना अधिक भी नहीं होता कि इससे मधुमेह कहा जा सके। इन स्थितियों वाले व्यक्तियों के लिए अपने खान पान की आदतें सुधारना, नियमित व्यायाम करना और अपने वजन को नियंत्रित रखने की आवश्यकता होती है। मतलब ये माइनर आप कह सकते हैं, बिल्कुल नॉर्मल होता है, लेकिन अगर हम इसमें अपने आप को कंट्रोल करें तो इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। अब देखिए मधुमेह के लक्षण, सिम्टम्स क्या हैं। बार बार पेशाब आते रहना, मतलब बार बार अगर आप टॉयलेट जा रहे हैं तो रात के समय भी त्वचा में अगर खुजली हो रही है, धुंधला दिख रहा है, थकान और कमजोरी महसूस कर रहे हैं, पैरों में सुन्नापन या झंझनाहट होना, प्यास अधिक लग रही है, कटान, घाव भरने में समय लग रहा है, हमेशा भूख अनुभव हो रही है, वजन कम हो रहा है, त्वचा में संक्रमण होना, ये सारे जितने भी ये सिम्टम्स हैं ये आपके डायबिटिक पेशेंट्स के हैं। अब इसमें से बचाव क्या है, देखिए बचाव, नियमित व्यायाम। अगर जो डायबिटिक पेशेंट है अगर वो नियमित रूप से व्यायाम करता है तो उससे वो बच सकता है। स्वास्थ्य स्वस्थ भार बनाए रखें, मतलब आपका जो है मेंटेन करें अपने हेल्थी वेट को, मतलब आप अपने एज के अकॉर्डिंग अपने वेट को मेंटेन करे रखिए। ये नहीं हो कि अगर आप जैसे आप मान लीजिए आप साठ साल के हैं और आपकी हाइट अगर पाँच फीट है तो आपका वेट जो होना चाहिए साठ साठ किलो से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। स्वस्थ भोजन खाएँ, मतलब आप बिल्कुल सात्विक भोजन करें, ज़्यादा से ज़्यादा हरी सब्जियाँ लें और जो भी आपको हेल्दी फूड हो उसे हमें लेना है। सैचुरेटेड वसा को ग्रहण करने की में कमी, मतलब टाइप टू मधुमेह से बचाव करने के लिए सैचुरेटेड वसा को ग्रहण करने में कमी करना, अधिक सैचुरेटेड वसा करने से स्थूलता बढ़ने लगती है, अंत में मधुमेह का खतरा। सैचुरेटेड जो फूड है उसको फैट है उसे हमें लेने से बचना है। भोजन को छोटे भागों में खाएं, मतलब अगर आप भोजन कर रहे हैं तो एक साथ ही बहुत सारा भोजन नहीं करना चाहिए, कुछ मतलब पार्ट्स में डिवाइड करके हमें भोजन करना चाहिए। कार्बोहाइड्रेट की अधिकता वाले आहार से बचें, जिसमें कार्बोहाइड्रेट की अधिकता है उस भोजन से हमें बचना चाहिए। ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट वाले भोजन को हमें नहीं करना चाहिए। ठीक है, ये मधुमेह इसके बारे में बताया। अब नेक्स्ट जो रहेगा उसमें हम लोग ब्लड प्रेशर की बात करेंगे। ओके, ठीक है, thank you.